एक बार बहुत अमीर आदमी अपने बेटे को एक गरीब गाउं में लेकर गया ये दिखाने के लिए कि देखो कि हम कितने खुस किस्मत है हम कितने अमीर है तो उसने उस गरीब गाउं का दोरा कराया और लोडते वक्त पूछा कि बेटा कैसा लगा उसने कहा कि पिताजी थें हमारे पास स्विमिंग पूल है तो उनके पास बहुत बड़ी नदी है और हमारे पास लाइड्स है तो उनके पास आसमान तारों से भरा हुआ है हमारे पास अकेला पन है तो उनके पास बहुत सारे दोस्त है हम खाना बनाते हैं या मंगाते हैं और वो खुद अपना खाना थेंक्यू सो मच पापा कि आज हमें पता लगा कि हम कितने गरीब हैं, कि आपने मुझे यह ऐसास कराया कि उनमें और हम क्या है, इसलिए ये दिखाने के लिए कि गरीब कौन है, इस वीडियो पर गोर जरूर कीजिएगा कि मैंने जो बोला है वो सही बोला है या नहीं, गाउं की जिन्दकी बहुत मस्त वाली जिन्दकी होती है, वहां सब कुछ है, वहां के एक अलग ही वातावरन होता है, खुली हवाए, एकदम मस्त खेलना, कुदना, खाना, पीना, इंजोई करना, बड़ों के साथ टाइम स्पेंड करना, वहां की जो जिन्दगी है न वो में city में नहीं मिलती लेकिन आज के जमाने के लोग गाउ में जाने से कत्राते हैं उन्हें गाउ में जाना एक गाउ में क्या है? वो ऐसे कहते है कुछ नहीं है गाउ में लेकिन सच मानो तो जिंदकी गाउं की ही है कैसा लगा आपको? और आप मुझे comment section में जुरूर बताएगा कि गरीब कौन है मेरे youtube channel पर अगर आप नए हो तो please मेरे channel को subscribe कीजेगा और मेरे videos को share कीजेगा अपने family और friends के साथ धन्यवाद मैं फिर से मिलूंगे आपको अपने नए video नए motivation के साथ